हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको paynearby के डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर, आरएम का नंबर और साथ में कस्टमर केयर का नंबर कैसे निकालते हैं ये बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को देखते रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कभी भी कोई प्रॉब्लम होता है तो उसमें आपको जो कि है आपका डिस्ट्रीब्यूटर मदद करता है या फिर आरएम जो होता है वो मदद करता है। कस्टमर केयर के पास कॉल करेंगे तो पहले तो कॉल जल्दी लगता नहीं है, और जब भी आपको कोई प्रॉब्लम होगा तो कॉल लगने में भी देरी होगी। अगर कॉल लगेगा भी तो वो आपको सही से सोल्यूशन नहीं बता पाते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर और आरएम का नंबर पता होना चाहिए। तो सबसे पहले जो जिनका अभी रजिस्ट्रेशन हुआ है तो उनको तो इसको खोजने में काफ़ी दिक्कत होगा, लेकिन जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, जिनका आईडी बन चुका है, उनमें काम चल रहा है, तो उनके लिए बहुत ही आसान है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि सभी एरिए का, सभी स्टेट का, सभी डिस्ट्रिक्ट का जो कि आरएम और डिस्ट्रीब्यूटर अलग-अलग होता है। तो अगर आपको नंबर चाहिए तो आपको अपने एरिए का पता करना होगा। अगर आपके एरिया में कोई paynearby चलाता है तो उससे पूछना होगा, अगर आपके पास नहीं है तो। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पे पहले तो अपना आप paynearby ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे, यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और सबसे नीचे आ जाना है आपको। सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। सपोर्ट वाले पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर मिलेगा, फिर paynearby ये कस्टमर केयर का नंबर मिल जाएगा, उसके बाद आपका सेल्स मैनेजर यानी आरएम का नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये तीनों नंबर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो अगर कभी भी कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल कर सकते हैं। अगर डिस्ट्रीब्यूटर का कॉल नहीं लग रहा है तो उस केस में आप जो कि अपने आरएम को कॉल कर सकते हैं, और अगर उससे भी काम नहीं बनता है तब आप कस्टमर केयर को कॉल कर सकते हैं। तो ऐसे तो आपको अपना paynearby का, डिस्ट्रीब्यूटर का और आरएम का नंबर सेव करके रखना है, क्योंकि कभी भी कोई काम पड़ेगा तो आपको इनसे ही कांटेक्ट करना होगा। और ये जो नंबर होता है ये हालांकि उनके व्हाट्सएप भी चलता है इससे, तो एक बार आपको चेक कर लेना है इस नंबर को, और अगर वो रिप्लाई नहीं दे पाते हैं तो आप उनको व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे ईमेल आईडी भी है, आप उनको ईमेल भी कर सकते हैं। अगर किसी का कॉल नहीं लग रहा है तो यहाँ पे आपको ईमेल आईडी भी दिया है, इस ईमेल आईडी पे आप उनको कॉल भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर अगर फिर भी आपको, अगर आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको यहाँ पे नंबर शो नहीं करेगा। यहाँ पे सिर्फ कस्टमर केयर का ही नंबर तीनों जगह पे, एक तो डिस्ट्रीब्यूटर में भी कस्टमर केयर का ही नंबर शो करेगा और paynearby customer care में तो वहाँ पे करेगा ही करेगा, लेकिन जहाँ आरएम का नंबर है, सेल्स मैनेजर का नंबर है, वहाँ भी आपको जो कि है कस्टमर केयर का ही नंबर शो करेगा। तो इसका मतलब है कि अभी आपका आईडी चालू नहीं हुआ है और आपके आईडी में अभी डिस्ट्रीब्यूटर का मैपिंग नहीं हुआ है। जैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर का मैपिंग हो जाएगा वहाँ पे आपको डिस्ट्रीब्यूटर और सेल्स मैनेजर दोनों का नंबर एक साथ ही आ जाएगा। तो अगर आप में नहीं आ रहा है तो घबराना नहीं है, ये आपका जैसे ही आपका आईडी चालू हो जाएगा या फिर अगर आपका आईडी चालू है फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको वेट करना होगा पंद्रह सोलह दिन, उसके बाद आ जाता है। अगर फिर भी नहीं आता है तो आप एक कंप्लेंट कर सकते हैं paynearby को कस्टमर केयर के पास कॉल करके, उसके बाद आपका मैपिंग हो जाएगा। तो ऐसे आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर का, आरएम का और साथ में कस्टमर केयर का नंबर आपको अपने पास सेव करके रखना है, क्योंकि काफ़ी सारे प्रॉब्लम होते रहते हैं जिनका सोल्यूशन आपको उसी समय चाहिए होता है, तो उसके लिए आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर या आरएम को कॉल कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।